हेलो गाईज मेरी मानियत इस स्टॉक को किसी भी टाइम फिरेम पे आपको नहीं छोड़ना चाहिए जब जब गिरावठ हो इस स्टॉक को बाई करके सीधे चुप-चाप से बैट जाना चाहिए अगर आपने ऐसा किया होता तो आज आपके पास करोडों की प्रॉपर्टी होत मीजनस मौडल इतना बहतरीन है और सीगमेंट सेटरा और सीगमेंटिय और मतलब फिर्ट अधिय NPC के बारे में और क्या बताऊं कंपणई इतेनी बहतरीन यहां से देखने को बनता एक महिने में अगर आपने पैसे लगाए होते तो आपको पैसा बनातना तो यह स्टॉक गवक 700 के लेवल पे था और अभी कितने पे ट्रेड कर रहा एट एंडेट फिप्टी पे अगर 6 मेने की बात करूं तो 6 मेने में भी इस स्टॉक ने आपको पैसे बना के दिये हैं और अगर मैं इस से आगे की बात करूं एक साल की तो एक साल के टाइम फ्रेम में भी इस सचाइप जो सता शोते हैं अध्याइपि बेहतरीन खूर चांज मैं आपको और दिखाताहूं तीन साल के टाइम फ्रेम पे देखिये सचेट हैं लोगों को तीन साल में इस टाइम पेसे कहा बना के दिया चारगना कर दिया लोगों जो का की चार्लीस के सा टाइम टाइम फ्रेम में पान साल के टाइम फ्रेम में इस स्टॉक ने लोगों को लगभग 10 गुना से भी 12 गुना रिटरंस इस स्टॉक निकाल के दिया और एच मैक्सिमम देखेगा तो आपके पास होते करोड़ों रुपए अगर आपने इसमें अपना इन्वेस्टेमेंट किया हो यह 8 रुपए 10 रुपए पर स्टॉक ट्रेड करता था आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे तो यह होता है एक अच्छे कॉलिटी के स्टॉक की निसानी 200 डे के मूबिंग अबरे से स्टॉक कभी नीचे नहीं गया यह मार्केट की कंडिशन खराब होने के वज़ा से मार् और क्यों कह रहा हूं देखिए इस स्क्रीन पर आपको मैं दिखा देता हूं देख लीजे यह इस्क्रीन पर आपका नजर आ रहा होगा फंडमेंटर है और यह स्टॉक्टी निकाला है यह स्टॉक में यहां से तेज हो सकता इस चीज को ध्यान में रखते हुए और इस टॉक में अगर आपने पैसे नहीं लगाए हैं तो यहां से साइपी स्टार्ट किजिए यहां से भी मोमेंटम देगा कंपनी क्या है यह बेसिक केमिकल्स फाइन स्पैसिलिटी सारे केमिकल्स बनाती है मैं कभ मैं इसको सिर्फ इसलिए आपके पास प्रेजेंट किया हूँ कि कल के ट्रेडिंग सेशन पर हो सकता यह स्टॉक फिससे आपको तेजी दिखा सकता और अगर आप इस स्टॉक पर माल उठाते हैं आपको फसने वाली टेंसन नहीं होगी एक स्मॉल केप कंपनी मिड केप कंप सेमस सोचिए और पैसे बनाके देने में में बड़े बड़े लार्ज रार्ज केप प्रस्ट कभी बाप है यह स्टॉकorsa का रीटर स्क्यूं निकल रहा रहा है इसकी रिजल्ट्स बहतरीं हो रहे है डिफिनेटली बहतरीं सो रहे हैं देख लिजे उने इस करोड कीौपिट 24 20 करोड 40 करोड कोई ऐसा क्वाडर नहीं है जहां पेसने अपने प्रॉफिट को बढ़ाया नहीं है सिर्फ मार्च क्वाटर जून क्वाटर यह सभी क्वाटर में इनका थोड़ा सा प्रॉफिट का सिग्मेंट जो है वो कम हुआ था बट देख लिजे 19 करोड से मैं एर ओन एर प्राइस को रोक दे उपर जाने के लिए कोई ऐसा बंदा नहीं है कोई ऐसा चैनल नहीं है कोई ऐसा ऑपरेटर नहीं है कि इस स्टॉक को क्या करें डाउन साइड ले जाए दस साल का सिग्र 40 बड़े बड़े लार्च केप स्टॉक नहीं दिया आप जाके देख लिजे सालों में 66% तीन सालों में 62% और एक साल में 500% का रिटर्ण देखिये फंड मैनेजर्स जो मेश्वल फंड्स के फंड मैनेजर्स होते हैं वह इसलिए मिड क्याप स्मॉल क्याप और लार्च क्याप इन तीनों सिगमेंट पे अपना पैसा डिवाइड करते हैं वह अलग बात स्मॉल कैप को देते हैं बहुत सारे फंड्स स्मॉल कैप को नहीं लेते हैं तो इन दोनों कैटिगरी के स्टॉक्स पर डिवाइड करते हैं आप भी अपना पोर्टफूलियो तयार किजिए ऐसे स्टॉक्स को चुनिए जो अभी रिटर्स दिया है तो आने वाले टाइम में सिंटॉर्फिट की बिजनस का सीग्मेंट बैठ चुका है इसके कस्टमस बढ़ रहे हैं कस्टमस घटने रहे तब हित इनके प्रॉफिट्स क्या हो रहे हैं इसलिए आज के लिए भी कल के लिए और आने वाले कल के लिए भी तीनों टाइम फ्रेम पे यह स्टॉक फिट बैड़ता सूपर हिट स्टॉक में आपके साथ चर्चा कर रहा हूं दिपक नाइट्रेट याद रखिएगा अपने वाच लिस्ट में रखिएगा और आपको जब मौका मिले ऐसे स्टॉक पे पोजिसन बनाई यह भूल जाए ऐसा स्टॉक है यह कॉलेटी का यह डिटेल्स कैसी लगी और दिपक नाइट्रेट की और भी डिटेल्स चाहिए तो हमें कमेंट सेक्षिन में अगर रहा थी इसकी पूरी डिटेल्स हिस्ट्री जोग्रफी पूरा वीडियो आपको मजा आ जाएगा देखके अगर आप हमें कमेंट करते हैं तो मैं डिटेल्स कलेट करके आपके पास प्रिजेंट करने की पूरी कोसिस करूंगा यह वीडियो कैसी लगी जरूर कमेंट सेक्षिन पर कमेंट किजेगा और स्टॉक कैसा लगा यह डेफिनेटली कमेंट किजेगा कल के लिए और आने वाल से एक बार जरूर कीजिएगा तभी स्टॉप पर बनिएगा यह मेरा डिस्किलिमर है थैंक्यू